म्यूचुअल फंड में क्या होता है कि आप सबसे पहले स्कीम चूज करते हैं, जैसे कि एक्सिस ब्लू चिप फंड, ठीक है, ये स्कीम आपने चूज कर ली। उसके बाद में आपको ये तय करना होता है इन्वेस्टर को कि डायरेक्ट प्लान में जाना है या रेगुलर प्लान में। इसके बारे में आगे स्लाइड ली हुई है, बात करेंगे। एक बार वो तय हो गया कि डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू जाएंगे तो रेगुलर, डायरेक्ट एएमसी में जाएंगे तो डायरेक्ट, तो वो प्लान सिलेक्ट हो गया। उसके बाद में कौन से ऑप्शन में जाना है ये आपको एज ए इन्वेस्टर तय करना होता है। तो देयर आर टू ऑप्शंस, एक होता है ग्रोथ ऑप्शन, दूसरा होता है Dividend Option, ठीक है। तो ग्रोथ ऑप्शन जो होता है उसमें क्या होता है, तो आपका एनएवी जो है वो बढ़ते घटते रहता है एज पर दी मार्केट, ठीक है। एनएवी ऊपर जाएगा अगर मार्केट ऊपर गया, एनएवी नीचे आएगा अगर मार्केट नीचे आया। ग्रोथ ऑप्शन अगर आपने टिक किया हुआ है तो आपको जिंदगी में कभी भी डिविडेंड नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने ऑप्शन ही ग्रोथ चूज किया हुआ है, ठीक है। अभी पहला ऑप्शन हमने ग्रोथ डिस्कस किया, अभी दूसरा ऑप्शन होता है डिविडेंड। तो dividend has a two sub option, dividend pay out और दूसरा डिविडेंड री इन्वेस्ट, ठीक है, Dividend Reinvestment. अगर मैं डिविडेंड ऑप्शन सिलेक्ट करता हूं तो डिविडेंड में मुझे दो ऑप्शन आते हैं, एक आता है पे आउट, ठीक है। तो पे आउट में क्या होता है कि मैंने अगर डिविडेंड पे टिक कर दिया और Dividend Payout पे टिक कर दिया, तो इस केस में क्या होता है कि फंड मैनेजर जो भी डिविडेंड देगा वो डिविडेंड मेरे बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, मेरे बैंक अकाउंट में जमा हो जाएगा। तो Dividend Payout दे दिया, म्यूचुअल फंड डिविडेंड इन्वेस्टर के अकाउंट में जमा करा देता है। कौन से ऑप्शन में? पे आउट ऑप्शन में। उसके बाद में Dividend Reinvestment, तो डिविडेंड री इन्वेस्ट मतलब डिविडेंड डिक्लेयर तो हो गया, डिविडेंड डिक्लेयर होने के बाद में वो पैसा जो है उस पैसे से नंबर ऑफ यूनिट खरीद लिए जाता है, तो री इन्वेस्ट हो जाता है स्कीम में, ठीक है। तो आपको एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है कि कौन से ऑप्शन में नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ते हैं, ठीक है। कौन, वापस सुनिए एक बार, in which option number of unit increases, ठीक है। कैन यू आंसर दिस? कौन से ऑप्शन में नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ते हैं? Dividend, dividend is okay, more specific. No Tejas, growth option में यूनिट्स कभी भी नहीं बढ़ेंगे, उसमें सिर्फ भाव बढ़ेगा, ठीक है। ग्रोथ ऑप्शन में सिर्फ भाव बढ़ेगा। Yes Sundar ji, reinvestment. Kumari ji correct correct. Palak ji yes, dividend reinvestment. So Vandana ji reinvestment, yes. So reinvestment जो ऑप्शन है, री इन्वेस्टमेंट में आपको आ, आपका नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ेगा। ग्रोथ ऑप्शन में सिर्फ आपका भाव बढ़ेगा या घटेगा। क्लियर है? सो क्लियर है? तो ग्रोथ, डिविडेंड, डिविडेंड में दो सब ऑप्शन, Dividend Payout और Dividend Reinvestment. अभी और एक क्वेश्चन आता है ऑप्शंस के ऊपर में कि ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें टैक्स डेफरल होता है, मतलब टैक्स आगे ढकेला जाता है, कौन से ऑप्शन में, ये पता है? बताइए। In which option mutual fund has a facility to defer taxes, कौन से ऑप्शन में टैक्स डेफर होता है, आगे ढकेला जाता है? Only Sangeeta ji gave answer. Okay, no. So yes, growth option is the correct answer. ये आपको ध्यान में रखना है, याद रखना है, ठीक है। सो uh, रोशनी जी, रीइन्वेस्टमेंट नहीं, I will explain again. Yes Hemant, don't worry. So growth option में क्या होता है कि टैक्स डेफर होता है, मतलब सिंपली देखिए कि जब तक आप म्यूचुअल फंड बेचेंगे नहीं तब तक आपकी टैक्स लाइबिलिटी नहीं बनती है। जिस दिन आप म्यूचुअल फंड बेचते हो उस वक्त में आपको कैपिटल गेन अराइज होता है, ठीक है। सो ग्रोथ ऑप्शन में आप टैक्स डेफर कर सकते हो, मतलब टैक्स आगे ढकेल सकते हो। हम, आपको याद है जब हमने पॉइंट डिस्कस किया था तो उस वक्त में क्या था कि मैंने एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया आज और 20 साल बाद मैंने पैसे निकाले, तो 20 सालों तक मुझे कोई टैक्सेस नहीं भरने, जब मैं निकालूंगा तब मुझे टैक्सेस भरने हैं। तो tax deferral is available in growth option. And number of units कौन से ऑप्शन में बढ़ते हैं, तो Dividend Reinvestment में नंबर ऑफ यूनिट्स हमारे बढ़ते हैं। क्लियर है? चलिए।